कंडस्टेंडिंग के तहट एक सीक्रेट डील के तहट इस पूरे कवायत को चला रहे हैं जिसमें एक इलेक्शन स्टंट वाली F.I.R. दर्ज हुई और आज तक बिकरम सिख मजीठिया का अरेस्ट चन्नी सरकार ने नहीं किया और नहीं वो करेंगे यह मैं आपको इस प्रेस क कॉन्फरेंस के माध्यम से बताना चाहता हूं कि चीफ मिनिस्टर चन्नी एक कॉंप्रमाइजड चीफ मिनिस्टर है और वो ना नशे के खिलाफ कोई आक्शन ले रहे हैं और ना ही वो लेना चाहते हैं इस सिलसिले में कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हुआ थैंक यू खुले आम गुम रहे हैं अरेस्ट क्यों नहीं हुआ लोक आउट नोटिस का क्या मतलब होता है लोक आउट नोटिस जारी हो गया अक्यूस्ट खुले आम गुम रहे हैं अक्यूस्ट की अंटिसिपेटरी बेल रिजेक्ट हो जाती है लेकिन पंजाब पुलीस पकड़ नहीं पाती अगर सूबे की पुलीस चाहे तो मंदिर के बाहर से चपल भी चोरी नहीं हो सकती लेकिन सूबे की पुलीस गिरफतार नहीं करना चाहती बिकरम सिंग मजीठिया को इसलिए गिरफतार नहीं करना चाहती क्योंकि चन्नी साब की डील हो गई है इनके साथ और ये एक बड़े सीनियर पुलीस अफसर ने हमें बताया है कि चन्नी साब ने अपनी पुलीस फोर्स को ये इंस्ट्रक्शन्स दी हैं कि गिरफतार ही नहीं होनी चाहिए एफाई यार करो सियासी फाइदा मैं लूँगा बड़े बड़े इस्तिहार दूँगा लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश करूँगा लेकिन गिरफतारी नहीं होनी चाहिए यह उन्हाने खुट गा सरयाम घूम रहे हैं पंजाब में लेकिन पंजाब पुलीस नहीं पकड़ती एंटिसेपेटरी बेल रिजेक्षन होना मतलब सूबे की पुलीस द्वारा अरेस्ट वारेंट पर मोहर लगाने जैसा होता है कि अब आपको खुली छूट है आप अरेस्ट कर लो फिर भी पुलीस सूबे की गिरफतार नहीं करती वीर जी विकरन बेवत आजेता हूँ हम उतावले सिर्फ और सिर्फ चरणजीत सिंग्चन्णी को एकस्पोज करने में हम एकस्पोज करना चाहते हैं कि वो शक्स चरणजीत सिंग्चन्णी जो कहता है कि मैं रेता बज़राई माइनिंग को बंद करूँगा उसके अपने हलके में वो खुद illegal sand mining कराता है वो शक्स जो बड़े-बड़े इश्तिहार देता है कि मैंने नशे के मगरमच को पकड़ लिया, FIR दर्च कर दी वो arrest करने से डरता है, घबराता है क्योंकि उसने एक secret deal करे मैं आज चाहूँगा कि आप लोग जाकर चन्नी साब से मेरा एक सवाल पूछें उनसे पूछें कि लुध्याना के city center घोटाले में जब आपका भाई एक को अक्यूस्ट था, तो क्या अपने बादलों के सामने हाज जोड़कर अपने भाई को रिया नहीं कराया था, क्या आज उसी एहसान का आप बदला नहीं चुका रहे, क्या इनकी पुरानी डील नहीं है, ये सवाल आप, चरण जीत सिंग चन्नी साब से जाकर पूछेगा ये तो सूबे की जनता तै करेगी कि इस चीज पर बोलने का हक, मैं आपको कानूनी तौर पर बता देता हूँ, क्लोजर इन डेफिमेशन केस डज नोट मीन डेट इपेटिशनर इस इनोसेंट, डज नोट मीन कि जो याचिका करता है, जिसने पेटिशन फाइल करी मानानी के मुकदमे में, वो बाइज़त बरी हो गया, वो एक लिमिटेट डेफिमेशन का मामला होता है, कौन शक्स चाहे पे लेकर हिंदुस्तान की 50 अदालतों में रोज चक्कर मारे, सब चाहेंगे यार गलनू मुकाईए, खतम करिये, दबाव कौन कहा रहा दबाव, ये तो आपके शक्स है, हमारे तो कोई वर्ड नहीं, आपका इंटेप्रेटेशन हो सकता है, हमारा नहीं, बिलकुल बिलकु चीज़, हम नशे के वेपार को बंद करेंगे, हमारे सूबे के जो नौजवान नशे के शिकार हैं, उन्हें रिहबलिटेट करेंगे, उन्हें अपने हाल पे नहीं छोड़ेंगे, उनका हाथ पकड़ के उसे इस नशे के दलदल से निकालेंगे, ठीक करेंगे, और नशे के बड़े बड़े सौधागरों को मगर मच्छों को हम पकड़ेंगे जेल की सलाखों के पीछे डालेंगे फिक्स मैच होंदा सी आप भी जानते हैं इस बात को ना रैली होती है ना पैसा लगाया जाता है ना पार्टी का कोई सपोर्ट होता है और एक अंडेस्टेंडिंग के तहट पूरी और्गनाइजेशन को बोल दिया जाता है पूरे कॉंग्रेस के संगठन को बोल दिया जाता है कि साथ नहीं देना केंडिडेट को नहीं साथ देना विक्रम मजीठा को जीतने दो अब और्गनाइजेशन साथ है पार्टी साथ है अर्विन केजरिवाल साथ है हम दल बल टन मन धन से उसके खिलाफ महां चुनाव लड़ेंगे और आप देखेंगे इस बार कि मजीठा हलके में आम आदमी पार् मैं सारे सारे केसिस के डॉक्यूमेंट्स आपको दे दूगा और मैं चाहूंगा कि आप एक इंडिपेंडन स्टडी करकर जनता के सामने वह रखें कि कैसे उस हलके का मले पुलिटिकल राइवल्री के चलते पर्सनल राइवल्री के चलते उस शक्स पे लगातार पर्चे कराता रहा पंजाब के अंदर तो फैशन है पर्चे कराने का किसी पे 307 तो किसी पे 365 का मुकदमा करा देते यह फैशन है उस आदमी को विक्टेमाइज किया गया उस हलके के मेले द्वारा और अब इस एलेक्शन में हमारा कैंडिडेट हरा कर ये साबित करेगा कि पंजाब में जूठे पर्चों की राजनीती सियासत बंद हो और पुलीस फोर्स को इमानदारी से इंडिपेंडेंस के चलते अपना काम करने की इजाज़त मिले सारे आप सारे डॉकिमंट्स में आपको दे दूँगा सब में या तो कोट से रात मिली है कोट ने का है यह सारे फर्जी केसिस हैं पुलिटिकल केसिस सारे पर्चे कराएगा इडी के डॉकिमंट्स भी आपने पड़े स्टीफ की रिपोर्ट सब के पास है कोई खोलता नहीं है बड़े बड़े अक्यूस्ट के बयानों में नेताओं के नाम आए फाई आरे दर्जुई एंडी प्येस एक्ट में फाई आर दर्जुई आईपीसी के कोई दारा नहीं इनडी पीस एक्ट की धराएं लगी हैं लेकिन गिरफदारी नहीं इसको भी और मश्बूत किया जा सकता था लेकिन अब तो सारा खेल खुल गया ना अरेस्ट ही नहीं करना अरेस्ट करने की इच्छरी नहीं अब चन्नी साहब से मेरे कहने पर यह सवाल आप लोग जरूर कि सिटी सेंटर गोटाले में क्या चन्नी साब अपने भाई को छोडाने के लिए बादलों के सामने गिर्ड़ आए थे कि नहीं गिर्ड़ आए थे और आज सुखबीर सिंग बादल के साथ चन्नी साब की सीक्रेट डील हुई है कि नहीं हुई है चन्नी साहब आम आदमी पार्टी के सवाल का जवाब दे मैं चाहूंगा